Hello dear students, so here our next topic is organs for breathing. आज हम एनिमल्स के ब्रीदिंग ऑर्गन्स के बारे में पढ़ेंगे। Animals need to breathe to get oxygen for respiration. Animals को ब्रीदिंग की ज़रूरत किसके लिए है? रेस्पिरेशन करने के लिए ऑक्सीजन की ज़रूरत है। Oxygen burns the food within the animals body and release energy for all the activities. Oxygen क्या करती है एनिमल्स की बॉडी में ही जो है वो क्या करेगी, उस ऑक्सीजन से जो है फूड को बर्न करेगी और फूड को बर्न करने के बाद वहाँ एनर्जी जिससे वो अपनी सारी एक्टिविटीज़ जो है वो करते हैं। एनर्जी जो हमें अपनी कोई भी एक्टिविटी करने के लिए किस चीज़ की ज़रूरत है, एक्टिविटी करने के लिए हमें, हम कुछ भी करते हैं उसके लिए हमें एनर्जी की ज़रूरत है। एनर्जी हमें कहाँ से मिलती है? खाने से। Anim same as it is ऐसा ही एनिमल्स में उनको भी जो है वो खाते हैं, फूड है उसको ऑक्सीजन बर्न करेगी और उनकी बॉडी में एनर्जी रिलीज होगी। Animals take oxygen from their surrounding like air and water. वो ऑक्सीजन कहाँ से लेते हैं? अपनी सराउंडिंग में लाइक एयर और वाटर से जो है वो ऑक्सीजन लेते हैं। Different animals breathe through different organ. अब डिफरेंट एनिमल्स हैं उनके डिफरेंट डिफरेंट क्या हैं, ब्रीदिंग ऑर्गन्स हैं। Tiny organism like amoeba, paramecium breathe through their body surface. अब जो ऑर्गेनिज्म है लाइक अमीबा है, पैरामीशियम है, कहाँ से ब्रीथ करते हैं? अपनी बॉडी सरफेस से जो है वो ब्रीथ करते हैं। Insects have tiny holes along the side of their bodies. अब इंसेक्ट्स हैं उनकी बॉडी में क्या होंगे, साइड में छोटे छोटे होल्स होंगे। These holes are called spiracles. In holes को हम क्या बोलते हैं? Spiracles. Insects breathe through these spiracles. Insect जो है वो इन्हीं स्पाइरेकल्स से जो है वो ब्रीदिंग करते हैं। The air that enter through spiracles reach all the body, all the parts of the body through small tubes called breathing tubes. अब जो स्पाइरेकल से जो है उनमें जो भी एयर है वो एंटर करेगी, फिर स्पाइरेकल से तो वो उनकी बॉडी में एंटर कर गया, उन जो वहाँ पे एंटर एयर कर गई उसको जो है वो पूरी बॉडी में कैसे पहुँचेगी, स्मॉल ट्यूब्स उनकी बॉडी में होती हैं, उसके थ्रू वो पूरी बॉडी में जो है वो एयर पहुँचती है और उन ट्यूब्स को हम क्या बोलते हैं, ब्रीदिंग ट्यूब्स। नेक्स्ट है एक्वेटिक एनिमल्स। एक्वेटिक एनिमल्स क्या होते हैं? जो एनिमल्स पानी में रहते हैं, like fish, prawn and crab breathe with the help of gills. अब एक्वेटिक एनिमल्स हैं वो कहाँ से जो है ब्रीथ करेंगे? गिल्स के through. They take in water through their mouth. वो पानी से जो, पानी को जो है मुंह से क्या करते हैं, टेक, टेक इन, वहाँ से मुंह से जो पानी को पीते हैं। This water passes through the gills where the oxygen is absorbed and reaches to the every part of the body. अब जो पानी उनके मुंह से जो है वो कहाँ से पास होगा, गिल्स के थ्रू पास होगा। वहाँ पे जो है वो पानी क्या होगा, ऑक्सीजन जो है वो, गिल्स जो है वो ऑक्सीजन को एब्जॉर्ब कर लेंगी और उनकी पूरी बॉडी की एवरी पार्ट तक जो है वो वहाँ पे जो है वो ऑक्सीजन को पहुँचाएंगे। The gills also expel out carbon dioxide into water. और वो पानी से जो है वो क्या करेंगे, एक्सपेल आउट कर देंगे किसको, कार्बन डाइऑक्साइड को। अब एक्वेटिक एनिमल्स हैं वो कहाँ से जो है वो ब्रीदिंग करते हैं? गिल्स से वो पानी पीते हैं और पानी पी कहाँ से पास आउट होगा, कहाँ से पास होगा उनकी बॉडी में? थ्रू गिल्स। और वहाँ पे क्या होगा, जो ऑक्सीजन है वो क्या हो जाएगी, एब्जॉर्ब हो जाएगी और जो कार्बन डाइऑक्साइड है वो एक्सपेल हो जाएगी। नेक्स्ट है an adult frog breathe through its moist skin when it is in water. अब एडल्ट फ्रॉग है, जब वो पानी में होगा तो वो कहाँ से ब्रीथ करेगा? अपनी मॉइस्ट स्किन से ब्रीथ करेगा। बट ऑन लैंड, पर धरती पर it breathe through the lungs. वो कहाँ से ब्रीथ करेगा? लंग्स के थ्रू ब्रीथ करेगा। An earthworm breathe through its moist skin. कोई भी और अर्थवर्म है वो कहाँ से ब्रीथ करते हैं? अपनी मॉइस्ट स्किन से जो है वो ब्रीथ करते हैं। Next, all the mammals including human beings. सभी मैमल्स, ऑल अदर जो मैमल्स हैं जो हमने पढ़ लिए, इसके अलावा और जो मैमल्स हैं, एनिमल्स हैं, इंक्लूडिंग ह्यूमन बींग्स जो हैं, birds, reptiles, adult amphibian etcetera breathe through lungs. और बाकी जैसे बर्ड्स हैं, रेप्टाइल्स हैं, एडल्ट एम्फीबियंस हैं, वो कहाँ से ब्रीथ करते हैं? लंग्स से ब्रीथ करते हैं। They have two lungs connected with a wind pipe. उनकी विंड पाइप से जो है वो टू लंग्स कनेक्ट होते हैं। Air reaches to the air reaches to the lungs through nostrils. अब हम क्या करते हैं, नाक से जो हम सांस लेते हैं तो वो जो एयर जो है वो रीचेज लंग्स में पहुंचेगी थ्रू नॉस्ट्रिल्स के थ्रू जो है वो लंग्स में पहुंचेगी। The lungs take in oxygen from this air and give out carbon dioxide which is breathe out through nostrils. अब जो है वो लंग्स क्या करेंगे, जो ऑक्सीजन है उसको इन उसको ले लेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड को आउट उसको जो है वो बाहर भेज देंगे, किससे? नोस्ट्रिल से, नोस्ट्रिल के ही through. Aquatic mammals like whales and dolphins also breathe through the their lungs. Aquatic mammals जैसे डॉल्फिन्स हैं, वेल्स हैं, ये कहाँ से ब्रीथ करती हैं? ये भी लंग्स से ब्रीथ करती है। अब नेक्स्ट हमारे पास है मूवमेंट। अब हम जो है एनिमल्स की मूवमेंट के बारे में पढ़ेंगे। Animals move from place to place in search of food, shelter and also to escape from their enemies. अब एनिमी एनिमल्स हैं उनकी मूवमेंट, जैसे एनिमल्स हैं तो वो प्लेस मतलब अपने खाने की खोज में या अपने शेल्टर में के लिए या दूसरे एनिमल्स के डर, उनसे जो एनिमीज़ हैं उनके बाकी एनिमल्स उनसे भागने के लिए जो है वो एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। Animals, different animals use different organs for movement. उनके डिफरेंट एनिमल्स के डिफरेंट डिफरेंट ऑर्गन्स हैं मूवमेंट करने के। सबसे पहले जैसे land animals, the land animals mostly move with the help of legs. अब जितने भी लैंड एनिमल्स हैं वो मोस्टली क्या करते हैं, कैसे चलते हैं? With the help of legs, अपनी लेग्स की हेल्प से। Most animals have four legs, two in front called forelimbs and two in At the back called him hind limbs. अब कोई भी एनिमल्स है उनको फोर लेग्स होती हैं, जो फ्रंट की टू होती हैं उनको बोलते हैं fore limbs and two at the back are called hind limbs hind limbs और जो बैक की जो टू लेग्स होती हैं उनको बोलते हैं hind limbs. Some animals like dogs, cats and tigers move with all four legs, but some other like human being use their hind limbs to और legs to move. अब जो है वो सम एनिमल्स से डॉग्स हो गए, कैट्स हो गए, टाइगर्स, कहाँ अपनी चारों टांगें जो है वो चलने के लिए यूज़ करते हैं। बट जैसे ह्यूमन बींग्स यूज़ करते हैं अपनी टू लेग्स जो हाइंड लेग्स हैं उनको चलने के लिए एज it is कुछ but some other like human being, लेकिन कुछ अदर जो ह्यूमन बींग्स की तरह हैं तो वो जो एनिमल्स हैं वो अपनी टू हाइंड लिम्स को ही चलने के लिए जो है वो मूव करने के लिए जो है वो यूज़ करते हैं। Their four limbs और hands can hold many things as and help to do work. उनकी जो फोर लिम्स हैं उनसे वो उनको वो हाथों की तरह काम करते हैं उनसे, और जो है वो बहुत सारी चीज़ों को होल्ड करने के लिए, काम करने के लिए जो अपनी फोर लिम्स को जो है वो यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है reptiles like lizard, crocodiles and tortoise crawl on the land with the help of their short limbs. अब जैसे रेप्टाइल्स हैं, लिजार्ड है, क्रोकोडाइल्स है, टॉर्टोइज है, crawl on the land with the help of their short limbs. वो कैसे जो है वो चलते हैं अपनी शॉर्ट लेग्स की, उनकी लेग्स होती हैं बहुत शॉर्ट होती हैं, छोटी होती हैं, उनकी हेल्प से जो है वो चलते हैं। The snakes also live on the land but they have no legs. अब स्नेक्स हैं वो भी लैंड पे रहते हैं, यहीं पे ही रहते हैं, लेकिन उनको जो है वो कोई भी लेग्स नहीं होती, उनको कोई टांग। They move with the help of their body scales. वो अपनी बॉडी स्केल्स की हेल्प से जो है वो क्या करते हैं, मूव करते हैं। नेक्स्ट है वाटर एनिमल्स। वाटर और aquatic animals like fishes move with their with the help of their fins, while frogs and ducks use their webbed feet to swim. अब जैसे वाटर एनिमल्स हैं लाइक फिश है, वो मूव करने के लिए अपनी फिन्स का यूज़ करती है, अपने पंखों, जिसको पंख होते हैं उनका यूज़ करती है। While frogs and ducks use their webbed feet. और जैसे डक है, फ्रॉग है, तो उनके जो फीट होते हैं वो कैसे होते हैं, वेब्ड लाइक स्ट्रक्चर होता है उनका, वेब का जाले की तरह स्ट्रक्चर होता है, तो वो उनसे जो है वो उनकी हेल्प से जो है स्विम करते हैं, पानी में तैरते हैं। नेक्स्ट है turtles have four pedal limbs limbs to push the water back and move forward. Turtles हैं, टर्टल मतलब टर्टल जो है वो कैसे चलेंगे, उनके पैडल लाइक लिम्ब, पैडल की तरह उनके लिम्स होते हैं, तो वो उससे क्या करते हैं, पानी को जो है पीछे हटाते हैं और खुद जो है वो आगे की तरफ फॉरवर्ड में जो है वो चलते हैं। Animals like penguins and seals swim with the help of flippers. Animal penguins हैं एंड सील्स हैं वो कैसे स्विम करेंगे, with the help of their flippers. वो अपनी फ्लिपर्स की हेल्प से जो है वो स्विम करते हैं। So here the next Is birds. Birds can fly with the help of their wings. अब बर्ड्स हैं वो अपनी पंखों की हेल्प से क्या करते हैं, उड़ते हैं। They have strong wings, उनके जो विंग्स होते हैं बहुत स्ट्रॉन्ग होते हैं। And lighter body with which help them to fly. उनके जो विंग्स होंगे बहुत स्ट्रॉन्ग होंगे, उनकी बॉडी कैसी होगी, बहुत ही लाइट वेट, जिसकी वजह से जो है वो इजीली जो है वो उड़ पाते हैं। By moving their wings up and down birds push themselves in the air. वो अपने पंखों के करते हैं अप एंड डाउन मूव करते हैं, जिसकी वजह से जो है वो खुद जो है वो उन एयर में जो है वो मूव करते हैं। Birds use their two legs to perch on the branches of trees. अब जो है वो उनके टू लेग्स हैं तो उनको वो किस लिए यूज़ करते हैं, जैसे वो पेड़ों की जैसे टहनी है उन पे चलने के लिए, इधर उधर थोड़ा बहुत चलने के लिए। They also use their legs to walk और हॉप ऑन the ground. और जैसे उनको धरती पे भी चलना है तो वहाँ पे भी वो अपनी लेग्स के थ्रू जो है वो चलते हैं। Some birds like emu, ostrich and penguin can not fly because they have heavy body bodies and weak wings. अब जैसे एनिमल बर्ड्स हैं, एमू है, ऑस्ट्रिच है, पेंगुइन है, ये क्या करते हैं, ये नहीं उड़ पाते हैं क्योंकि इनकी बॉडी का वेट जो है वो बहुत ज़्यादा होता है और इनके विंग्स जो है वो इतने मतलब स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं कि वो उन, उनका इतना भार जो है वो संभाल लें और हवा में उड़ पाएँ। नेक्स्ट है insects. Insects have six legs for movement. Insects की क्या होती हैं, सिक्स लेग्स होती हैं मूवमेंट करने के लिए। Insects like ants, cockroach and bugs crawl on their legs. और इंसेक्ट्स जैसे आंट्स हैं, चींटियां हैं, कॉकरोच हैं, बग्स हैं, वो क्रॉल करने के लिए जो है वो अपनी लेग्स का यूज़ करते हैं। Some insects like grasshoppers use their legs in hopping. अब ग्रास हॉपर्स हैं मतलब वो थोड़े थोड़े क्या करते हैं, हॉपिंग मतलब थोड़ी थोड़ी उछल उछल के जो है वो उड़ते हैं, थोड़ा थोड़ा उड़ते हैं, तो वो अपने जो है हॉपर्स वो अपनी लेग्स का यूज़ करते हैं। सम इंसेक्ट्स वो ऐसे ऐसे चलते जैसे यहाँ से उछल के यहाँ, यहाँ से उछल के यहाँ, तो वो हॉपिंग करने के लिए जो है वो अपनी लेग्स का यूज़ करते हैं। Some insects like water boatman swim in water with legs. अब insects and like water boatman, boatman की तरह जो है वो वाटर बोटमैन की तरह स्विम करते हैं with the help of their legs. वो अपनी लेग्स की हेल्प से जो है वो स्विम करते हैं। Many insects like butterfly and firefly have wings which have help them to fly. और मैनी इंसेक्ट जैसे बटरफ्लाई तितली है, फायरफ्लाई है, वो अपनी पंखों की क्या करते हैं उसकी थ्रू जो है मूव करते हैं, हवा में उड़ते हैं तो अपनी विंग्स के थ्रू। नेक्स्ट है migration. Every year some animals and birds move from one place to another to avoid harsh environment condition, to search food and to reach their breeding grounds.
अब कुछ एनिमल्स हैं वो माइग्रेट मतलब एक जगह से दूसरी जगह पे मूव हो जाते हैं, मतलब वो यहाँ पे हैं तो नेक्स्ट ईयर मतलब वो कहीं और होंगे, तो वो अपने खाने की तलाश में या जो है इन्वायरमेंटल कंडीशन को अवॉइड करने के लिए जो है वो अपनी ब्रीड या अपनी ब्रीडिंग ग्राउंड्स तक पहुँचने के लिए जब वो अपनी प्लेस जो है वो चेंज कर लेते हैं, माइग्रेट कर लेते हैं। This is also called migration और इसी को क्या बोलते हैं, migration. We can say that migration is the seasonal mass movement of animals to move favourable environment. और ये क्या है, माइग्रेशन होती क्या है कि वो अपनी सीज़न, जैसे सीज़न अलग-अलग सीज़न है तो वो अपनी नीड की अपनी फेवरेट जगह पे फेवरेबल इन्वायरमेंट उनको अच्छा लगता है उस इन्वायरमेंट में जो है वो माइग्रेट हो जाते हैं। The word Arctic tern makes the longest migration about 40,000 kilometre in every winter from the Arctic Circle in the Antarctic Circle to back to the Arctic Circle at the end of winters. अब जो आर्कटिक टर्न है, एक वर्ड है, वो एक साल में कितनी लॉन्गेस्ट माइग्रेशन करता है, 40,000 किलोमीटर। वो एवरी विंटर, हर एक जो विंटर है उसमें आर्कटिक सर्कल से एंटार्क्टिक, एंटार्क्टिक सर्कल तक या फिर बैक उसी में आर्कटिक सर्कल तक जो है एंड ऑफ विंटर जो है वो वहाँ पे पहुँच जाते हैं। Siberian crane and mallard duck come to India every winter to breed. वो अपनी ब्रीड की ब्रीडिंग के लिए जो है, जैसे सिबेरियन क्रेन है, मलार्ड डक है, वो एवरी विंटर जो है वो इंडिया में आते हैं। Fish like salmon live in a sea water. जैसे फिश है, सैलमन है, वो कहाँ पे रहती हैं, सी वाटर में रहते हैं। It travels long distance to reach the fresh water, fresh water rivers to lay eggs. अब वो किस लिए ट्रैवल करती हैं, अपनी एग्स को, अपने अंडों को रखने के लिए क्या करती हैं, फ्रेश वाटर रिवर जो है वो जहाँ पे भी फ्रेश वाटर रिवर होगा वहाँ पे जो है वो लॉन्ग डिस्टेंस जो है वो ट्रैवल करती हैं वहाँ पे अपने एग्स को ले डाउन करने के लिए। The young ones travel back to the sea. अब जो यंग वंस होंगे फिर वो फिर से ट्रैवल बैक कहाँ करेंगे, सी में, समुद्र में। Some insects like locusts and monarch butterflies also migrate long distances. अब इंसेक्ट्स हैं, लोका-, लोकस्ट्स हैं, मोनार्क बटरफ्लाइज हैं, वो भी बहुत ज़्यादा अपनी डिस्टेंस जो लॉन्ग डिस्टेंस में माइग्रेट होते हैं। Monarch and butterflies migrate from Canada to Mexico during winter and come back in summer. वो क्या करते हैं, विंटर में जो है वो, अ, आ जाते हैं, मतलब विंटर जो है वहाँ पे नहीं रहेंगे, वो कम बैक मतलब विंटर्स में वहाँ रहेंगे और कम बैक इन समर, और समर में जो है वो वहाँ से फिर से आ जाएँगे। तो इसी के साथ हमारा जो ये चैप्टर था अमेजिंग एनिमल्स के बारे में, हमने बहुत सारे एनिमल्स के बारे में पढ़ा। जैसे हमने सबसे पहले उनके हैबिटेट के बारे में पढ़ा, उनकी अडेप्टेशंस के बारे में पढ़ा, बॉडी कवरिंग के बारे में पढ़ा, feeding habits, organs for breathing, movement के बारे में पढ़ा और माइग्रेशन के बारे में पढ़ा। तो I hope आप सबको जो है वो ये चैप्टर समझ में आ गया है। तो अब हम जो है इसकी एक्सरसाइज जो है वो कल से स्टार्ट करेंगे। आपने एक बार इस चैप्टर को रिवाइज कर लेना है। Okay, thank you.